कि आई फ्लू पूरे भारतवर्ष में बहुत तेजी से फैल रहा है और बहुत से लोग इससे बहुत डरे हुए हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सब, हम सब भारतवासियों ने कोरोना से इतनी अच्छे से लड़ाई लड़ी और उस पर विजय प्राप्त करी, तो ये तो छोटा सा एक वायरस है, परंतु दोस्तों दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, उसको जड़ तक समझना चाहिए और उससे जो है तो बचने की पहले तैयारी करनी चाहिए। परंतु फिर भी अगर उसका आक्रमण हमारे ऊपर हो जाए तो उसके लिए प्रॉपर तैयारी करनी चाहिए ताकि हम उस पर विजय प्राप्त कर सकें। तो सब इसको पिंक आई भी बोलते हैं क्योंकि इसमें आंख जो है तो गुलाबी हो जाती है, गुलाबी लाल हो जाती है। और इसको वायरल कंजंक्टिवाइटिस भी बोला जाता है क्योंकि ये वायरस से होता है। एडिनो वायरस नाम का एक वायरस होता है, ये इसकी वजह से होता है। तो यही वो दुश्मन वायरस है, एडिनो वायरस है। और ये जो करता है तो कंजक्टिवा में इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन करता है, तो कंजक्टिवाइटिस इसलिए इसको बोलते हैं। हमारी आंख में जो सफेद सफेद दिख रहा होता है ये इसको हम स्क्लीरा बोलते हैं। और इसके ऊपर एक लेयर होती है कंजंक्टिवा की, और ये लेयर जो है फोल्ड होके जो है पलकों पे भी चली गई होती है। वायरस होता है ये इस कंजंक्टिवा को पकड़ता है, इसमें इन्फेक्शन करता है, तो इसलिए इसको वायरल कंजंक्टिवाइटिस भी बोला जाता है। तो अब थोड़ा सा इसके लक्षणों को समझ लेते हैं कि इसमें क्या-क्या होता है। तो इसका सबसे पहला लक्षण, जैसा कि इसका नाम भी है पिंक आई, तो इसमें क्या होता है, आंख जो है लाल हो जाती है, रेडनेस होती है। और दूसरा जो इसका सिम्टम है वो है इचिंग, इसमें जो है तो आंख में खारिश होती है। तीसरा इसका सिम्टम वाटरिंग भी हो सकता है, तो इसमें जो है तो आंख से पानी बह सकता है। फॉरेन बॉडी सेंसेशन हो सकती है कि आंख में कुछ जैसे रेत टाइप गिर गया है। पांचवा जो है तो इसमें फोटोफोबिया हो सकता है। फोटोफोबिया मतलब, फोटो मतलब लाइट, फोबिया मतलब डर। मतलब आंख के आगे जैसे लाइट आती है, थोड़ी सी भी लाइट आएगी, ज्यादा लाइट आएगी तो सबकी आंखें चौंध जाती हैं, चौंधिया जाती हैं, परंतु यहाँ पे क्या होगा, थोड़ी सी लाइट भी से भी जो है तो आंखें चौंध जाएंगी। अब बात करते हैं इसकी, इस बीमारी से बचाव कैसे किया जाए। तो दोस्तों इसके लिए ये देखिए, जैसे कोरोना वायरस था तो वैसे ही ये एडिनो वायरस है। तो जो जो परहेज, जो जो ध्यान कोरोना वायरस में रखे जाते थे, उतने ज़्यादा की ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि वो तो हवा में भी फैला हुआ था। ये टच से जो है तो ज़्यादा ट्रांसमिट हो सकता है। इसमें लोगों में बहुत सारों में मिथ भी होता है कि ये देखने से ही हो जाता है। ये देखने से नहीं फैलेगा, ये टच से फैलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान लिया एक बंदे को जो है तो ये फ्लू हो रखा है, उसने जो है तो आंख को टच किया, जो आंख से पानी निकल रहा होता है उसको टच कर लिया, अब वो वायरस जो है उसकी उंगली पे लग गया। अब उसने मान लिया जैसे दरवाजे की हत्थी को पकड़ लिया, डोर हैंडल को टच कर लिया, अब वो वायरस जो है तो उसके हाथ से डोर हैंडल पे लग जाएगा। अब मान लिया कोई दूसरा पर्सन आया, उसने उस डोर हैंडल को टच कर लिया, तो फिर वो उस दूसरे पर्सन के हाथ में वो वायरस लग जाएगा। और फिर जैसे ही वो अपने हाथ को अगर आंख पे लगाता है या किसी दूसरे की आंख में, तो कहाँ ही लगाएगा, पर मान लिया जैसे और भी आगे किसी चीज़ को टच किया और तीसरे बंदे ने जो है तो उस चीज़ को टच करके फिर अपनी आंख से टच कर लिया, तो वो एक से दूसरे को वैसे वैसे हो सकता है। दोस्तों इसमें ऐसा मिथ बिल्कुल ना रखिए, ऐसे मत घबराइए। किसी को अगर ये फ्लू हो रखा है तो उससे आप नफरत ना करिए, चिढ़ ना करिए, इसमें प्रेम भाव बनाए रखें। और ऐसा देखने से ये नहीं फैलता है, ये टच से फैलता है। टच का प्रिवेंशन आप पूरा रखें, थोड़ा सा बंदे को आइसोलेट रखें, उतने ज़्यादा आइसोलेट रखने की ज़रूरत नहीं है जितना कोविड में रखते थे। बस एक वो काला चश्मा पहन के रखे ताकि जो है तो टच बार बार वो आंखों को ना करे और वो वायरस जो है तो उसके हाथों में ना, ना लगे। या किसी को नहीं हो रखा है तो वो अगर मान लिया किसी के हाथ में कहीं से वायरस आ भी जाता है तो अपनी आंखों को ही टच ना करे या हाथों को बार बार धो ले। और साथ साथ जो है इसमें एक आंख से दूसरी आंख को भी बचाना होता है। क्या होता है कि कई बार ये एक ही आंख में जो है तो हुआ रहता है और दूसरी आंख को जो है तो अगर बचाना चाहें तो मतलब थोड़ा सा ध्यान रखें, बचाना तो हर कोई चाहेगा, थोड़ा सा ध्यान रखें तो ये एक आंख में ही लोकलाइज्ड रहेगा और वहीं के वहीं ठीक हो जाएगा, दूसरी आंख को नहीं फैलेगा। तो ये कैसे बचाव रखें कि जो इससे पानी निकलेगा उससे इसको बचाएं। कहीं ऐसा ना करें कि प्रिवेंशन के चक्कर में जो इसके लिए दवाई लाए हैं वो इसमें भी डाल दी। मतलब बहुत सारे जो है तो इसमें मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो सकते हैं। तो वैसे करके आप अपनी आंख को, एक आंख को दूसरी आंख से बचाएं फैलने से, और एक पर्सन से दूसरे पर्सन को भी बचाएं। जिनको हो रखा है वो पूरा बचाव रखें कि वो औरों को ट्रांसमिट ना करें। तो वैसे वैसे करके इसको जो है प्रिवेंट किया जा सकता है। अब बात करते हैं कि इसके इलाज की। इसमें कोई भी आपने दवाई जो है तो अपनी मर्जी से आंख में नहीं डालनी है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत लोग जाते हैं कोई भी दवाई उठा के ले आते हैं और कहीं गलती से भी इसमें आपने स्टीरॉयड वाली दवाई अपनी आंख में डाल ली तो कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा हो सकती हैं। और छोटी सी बीमारी जो है तो बड़ी बीमारी का रूप धारण कर सकती है और उसको जो है तो आंख को जो है डैमेज कर सकती है बहुत बड़े रूप से। तो इसलिए दोस्तों इसमें दवाइयाँ कुछ कुछ चलो मैं आपको बता देता हूँ तरीके मेजर्स, परंतु फिर भी आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। इसमें हम काली गॉगल्स जो है तो लगा के रख सकते हैं, उससे एक तो जो फोटोफोबिया होगा, जो लाइट चौंधिया, आंखें चौंधिया जाती हैं और डिस्कम्फर्ट फील होता है, वो नहीं होगा। और दूसरे जब भी हाथ लगाने लगेंगे तो कम से कम हाथ बार बार आंखों की तरफ नहीं जाएगा और याद आ जाएगी कि मैंने आंखों को टच नहीं करना है। और दूसरी चीज़ क्या है इसमें, इसमें आपने अपनी आंखों को साफ रखना है। परंतु यहाँ पे भी लोग बहुत गलती करते हैं। क्या करते हैं, जाते हैं वॉश बेसिन में पूरे बार बार आंखों को धोते रहते हैं और उस कंडीशन को जो है वर्जन कर लेते हैं, क्योंकि वो जो टैप वाटर है उसमें क्या भरोसा, उसमें खुद में बैक्टीरिया हो, उसमें खुद में वायरसेस और ज़्यादा हो, तो जहां पहले ही आंख में वायरस ने अटैक कर रखा है वहां बैक्टीरिया को भी उसमें मौका मिल सकता है कि शरीर, आंखें कंजक्टिवा जो है कमज़ोर हो रखी है, यहाँ पे पहले वायरस ने हमला कर रखा है तो बैक्टीरिया जो है वो भी वहाँ पे हमला आसानी से कर लेगा। तो आपने बार बार आंखों को नहीं धोना है और ख़ासकर जो है तो डायरेक्ट अपने टैप वाटर से आंखों को नहीं धोना है। आपने क्या करना है, पानी अच्छे से उबालना है, ठीक है, उसको फिर ठंडा होने देना है। फिर जब वो ठंडा हो जाए तो आपने अपने हाथ अच्छे से धोने हैं, हो सके तो उस उबले हुए पानी से ही अपने हाथों को बाद में धो लेना है। फिर आपने उस उबले हुए पानी से अपनी आंखों को एक या दो बार ज़्यादा से ज़्यादा धोना है। फिर उससे उसको जो है तो आपने टिश्यू पेपर से जो है तो ड्राई कर लेना है। उससे रुमाल से अगर ड्राई करेंगे तो रुमाल फिर कोई और यूज़ कर सकता है, कोई और धो सकता है, तो फिर उसको भी चांसेस हैं उस बीमारी को ट्रांसमिट होने के। इसलिए टिश्यू पेपर यूज़ करें। टिश्यू पेपर से अपनी आंख को धीरे धीरे साफ कर लें और उस टिश्यू पेपर को अच्छे से डिस्पोज कर लें। तो इससे जो है तो फैलने से भी आप बचाओगे और अपनी आंख में भी जो है तो उसको ज़्यादा बार बार धो के या फिर गंदे पानी से धो के उसको ना ही इरिटेट करवाओगे करोगे और ना ही उसको सुपर एडेड और बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने से वनरेबल बनाओगे। अब इसके साथ साथ जो है तो आप क्या करना है, आपने इसमें आप एंटीबायोटिक प्लेन ड्रॉप्स डाल सकते हैं। इसमें जो है तो आप देखिए, अब इसमें बहुत लोगों के माइंड में ये आ सकता है कि ये तो वायरल इन्फेक्शन है, बार बार डॉक्टर चिल्ला चिल्ला के बोल रहा है कि एडिनो वायरस एडिनो वायरस, तो एंटीवायरल क्यों नहीं इसमें देते? तो दोस्तों इसमें क्या होता है, एडिनो वायरस के लिए हमारे पास कोई एंटीवायरल नहीं है। वो जो और एंटीवायरल ड्रग्स हैं हमारे पास है, साइक्लोविर है, जो भी है, तो वो जो हैं तो ज़्यादा जैसे हर्पिस जोस्टर वगैरह के लिए, हर्पिस वायरस के लिए है। एडिनो वायरस के लिए हमारे पास कोई एंटीबायोटिक नहीं है। इससे लड़ने के लिए हमारी इम्यूनिटी ही काफ़ी है और इम्यूनिटी ही इसमें लड़ती है और बड़े आसानी से इस पे जो है तो विजय प्राप्त कर लेती है हमारी इम्यूनिटी। बस हमने उसको थोड़ा सा टाइम देना है और ज़्यादा पैनिक नहीं करना है और उल्टे सीधे जो है तो ये इलाज नहीं करने हैं और ओवर जो है तो इसमें टेंशन में नहीं आना है और उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है तो फैलने से बचाना है। और साथ साथ आप ये बोल सकते हैं कि ये डॉक्टर एंटीवायरल कोई बता नहीं रहा है, तो वो तो मैंने आपको कारण बता दिया, और एंटीबायोटिक बोल रहा है डालने को, तो ये एंटीबायोटिक थोड़ी वायरस को मारेगी। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, जब वायरस ने अटैक किया होता है आंख पे या कहीं भी, तो बैक्टीरिया जो होते हैं वो अपॉर्चुनिस्टिक होते हैं, वो मौका प्रस्त होते हैं। वो देखते हैं वायरस ने भी अटैक किया है, यहाँ पे कमजोरी हो रखी है, मैं भी अटैक कर दूंगा। तो तब जो है तो सुपर एडेड इन्फेक्शन को जो है प्रिवेंट करने के लिए हम लोग इसमें एंटीबायोटिक बता देते हैं अपने पेशेंट्स को। और इसमें जो है तो इम्यूनिटी का बहुत ज़्यादा रोल है और इम्यूनिटी जो है तो हमारी, अगर हम टेंशन में होते हैं तो हमारा वो फाइट फ्लाइट वाला मोड एक्टिवेट हो जाता है और इम्यूनिटी हमारी डाउन हो जाती है। तो हमने फाइट फ्लाइट फ्लाइट जो मोड है उसको नहीं ऑन होने देना है, हमने रिलैक्स रहना है और इम्यूनिटी जो है तो और अच्छे से ताकि काम कर सके। तो इसमें टेंशन आपने बिल्कुल भी नहीं लेनी है। परंतु टेंशन कई बार हम लोग बोल देते हैं कि बिल्कुल टेंशन नहीं, तो लापरवाही का रूप धारण कर लेती है वो चीज़। तो आपने ना ही ज़्यादा टेंशन लेनी है और ना ही लापरवाही करनी है, बीच का रास्ता, बैलेंस का रास्ता अपनाना है। और इसके साथ साथ आपने जो है तो आंखों में लुब्रिकेंट्स डालते रहना है, आंखों को जो है लुब्रिकेटेड रखना है, वो भी अगर आप ड्राई फील करें, अदरवाइज आपने कोई टेंशन नहीं लेनी है, ना कोई दवाई लेनी है, ना कोई लुब्रिकेंट डालना है, ना कोई टेंशन लेनी है। थोड़ा सा हाइजीनिक आंख को रखना है और दूसरों को जो है तो बचाना है। अगर आप फिट एंड फार हैं, आप बिल्कुल सही हैं, आपको कोई और जैसे बीमारियां नहीं है। अब एक, एक बात और बताऊं कि अगर किसी को शुगर है तो ये बीमारी आपको हो सकता है ज़्यादा नुकसान पहुंचाए, तो आपने अगर आप ऐसे पेशेंट्स हैं तो आपने इसको ज़्यादा बचा के रखना है। अगर आपने ताज़ा ताज़ा मोतियाबिंद का ऑपरेशन करा रखा है तब भी आपने बचाव ज़्यादा रखना है। अगर आप वनरेबल हैं, अगर आप, आपको और भी दिखते हैं और भी बीमारियाँ हैं, तब तो आपने बहुत ज़्यादा इसमें बचाव रखना है और ज़्यादा डरना भी नहीं है, इसमें कोई ज़्यादा डरने वाली बात नहीं है। दूसरे, इसको जो है तो हमने कॉम्प्लिकेशंस से बचाना है। जैसे इसमें कॉम्प्लिकेशंस कई बार हो जाती है। इसमें क्या होता है कि ये जो इन्फेक्शन है ये हमारी कॉर्निया में भी फैल जाता है और अगर ये कॉर्निया में फैल जाए तो ये कई बार परमानेंट डैमेज जो है नज़र को दे सकता है। परंतु ये आपको मैं डराने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आप थोड़ा सा ध्यान ज़्यादा रखें। ये बहुत बहुत रेयर केसेस में होता है, बहुत बहुत रेयर केसेस में हमारी इम्यूनिटी स्ट्रांग इनफ है कि इसको पहले ही ख़त्म कर देती है। बस आपने इसमें जो है उल्टे सीधे इलाज नहीं करने हैं, स्टेरॉइड नहीं डालने हैं। अगर कहीं इसमें स्टेरॉइड डाल दिए तो इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। स्टेरॉइड जो है तो एंटी इन्फ्लेमेटरी काम करता है और वो जो है हमारी इम्यूनिटी को डाउन कर देता है। अब यहाँ पे इम्यूनिटी का ही रोल है, हमारे पास कोई एंटीवायरल दवाई नहीं है, तो इम्यूनिटी से छेड़खानी नहीं करनी है, उल्टा इम्यूनिटी को बढ़ाने वाले काम करने हैं जिससे इम्यूनिटी बढ़े और, और जो अपॉर्चुनिस्टिक बैक्टीरिया हैं उनको इसमें आने का मौका नहीं देना है। तो और ज़्यादा आपने जो है तो इसकी केयर करनी है। हो सके एक दो दिन छुट्टी ले लो, आराम से लेटे रहो ठंडे कमरे में, हो सके तो अंधेरे कमरे में। तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और शेयर कीजिए इसको हर किसी को और मदद करिए इस बीमारी को हमारे भारतवर्ष में फैलने से रोकने में।